आज के हमारे लेखक हैं amarkant. Amarkant जी का जन्म सन 1925 में हुआ और मृत्यु 2014 में हुई। यहाँ पर हम लेखक के जीवन परिचय को पढ़ेंगे, साथ ही साहित्यिक परिचय पढ़ेंगे और आपके पाठ्यक्रम में जुड़ा जो पाठ है उससे संबंधित एक संक्षिप्त जानकारी भी लेंगे। Amarkant का जन्म उत्तर प्रदेश में हुआ और उत्तर प्रदेश के बलिया जिले के नगरा गांव में हुआ। उनका मूल नाम श्री राम वर्मा था। तो उनका मूल नाम मतलब असली नाम, तो उनका असली नाम श्री राम वर्मा था। यहाँ हम उनको amarkant के नाम से पढ़ते हैं। उनकी आरंभिक, आरंभिक यानी कि शुरुआती शिक्षा बलिया में ही हुई और उनका जन्म जो है उत्तर प्रदेश के बलिया जिले में ही हुई, तो उनका जो आरंभिक शिक्षा है उनकी वो भी बलिया में ही हुई है। तत्पश्चात यानी उसके बाद उन्होंने इलाहाबाद विश्वविद्यालय से बीए की डिग्री प्राप्त की। तो यूपी में उनका जन्म हुआ है, तो यूपी के ही विश्वविद्यालय से यानी कि इलाहाबाद विश्वविद्यालय से उन्होंने बीए की डिग्री ली। साहित्य सृजन में उनकी बचपन से ही रुचि थी, यानी साहित्यिक, जो आप कह सकते हैं कि हर किसी की एक फील्ड होती है जिसमें वो काम करता है, वैसे ही साहित्य सृजन भी जो है एक क्षेत्र है जिसमें amarkant जी का बहुत ज़्यादा उसमें उनकी रुचि रही और इस, ये रुचि जो है उनके बचपन से ही थी। तो उन्होंने साहित्य सृजन में अपनी रुचि दिखाई। किशोर अवस्था में, एडोलेसेंट एज में उन्होंने वहाँ तक आते आते उन्होंने कहानी लेखन प्रारंभ भी कर दिया। और इस तरीके से किशोर अवस्था, किशोर अवस्था कौन सी अवस्था होती है, आप कह सकते हैं 10वीं 11वीं 12वीं का बच्चा जो है किशोर अवस्था की एज में है, तो वहाँ तक उन्होंने आते आते कहानी लेखन प्रारंभ भी कर दिया। और साहित्य सृजन की रुचि जो है उनकी बचपन से ही थी और किशोर अवस्था में आते आते उन्होंने ये काम शुरू भी कर दिया। Amarkant ने अपने साहित्य जीवन की जो शुरुआत है पत्रकारिता से की। अब उनके साहित्यिक जीवन की शुरुआत कहाँ से हुई? पत्रकारिता से हुई है। सबसे पहले उन्होंने आगरा से, अब आप देख सकते हैं ये भी यूपी में है, यूपी, आ, यूपी के आगरा से उन्होंने प्रकाशित होने वाले दैनिक पत्र, दैनिक पत्र यानी जो हर दिन आने वाला समाचार पत्र होता है उसको दैनिक बोलते हैं, साप्ताहिक जो सप्ताह में एक बार आता है, तो दैनिक पत्र सैनिक के संपादकीय विभाग में उन्होंने कार्य करना प्रारंभ किया और यहीं से वे प्रगतिशील लेखक संघ से भी जुड़ गए। तो सबसे पहले तो वो पत्रकारिता से जुड़े और पत्रकारिता से ही उन्होंने अपना काम जो है आगे बढ़ाया। दैनिक पत्र था सैनिक नाम से, उसके वो एडिटोरियल एडि, एडिटर के रूप में, एडिटर विभाग में जो है उन्होंने काम करना शुरू किया और इसी से वो अपने जीवन में आगे बढ़ते चले गए और एक प्रगतिशील लेखक संघ से भी वो जुड़ गए।
इसके अतिरिक्त, इसके अलावा उन्होंने दैनिक अमृत पत्रिका तथा दैनिक भारत के संपादकीय विभागों में भी काम किया। ये दोनों और भी एक ये मैगजीन्स हैं और ये पत्रिका जो है इसमें इन्होंने काम किया और इसमें भी इन्होंने संपादकीय विभाग में काम किया। कुछ समय तक वे कहानी पत्रिका, कहानी नाम की भी एक पत्रिका, उसके संपादन से भी वो जुड़े रहे। तो उन्होंने अपने लेखन कार्य की शुरुआत जो है पत्रकारिता से जुड़कर शुरू की और सबसे पहले सैनिक एक, दूसरा दैनिक अमृत पत्रिका, तीसरा दैनिक भारत, चौथा कहानी पत्रिका से जुड़कर उन्होंने इतना काम जो है अपने जीवन में वो आगे इसी के जरिए बढ़ते रहे। amarkant नई कहानी आंदोलन के एक प्रमुख कहानीकार के रूप में है। जिस तरीके से कविता का एक युग है, वैसे ही कहानी, उपन्यास और सभी विधाओं का एक युग रहा है और उन युगों का विभाजन कई नामों से किया गया है। कहानी और उपन्यास में ज़्यादातर तो प्रेमचंद्र के जी के नाम से ही जो है उन युगों का विभाजन किया गया है। तो यहाँ पर नई कहानी का जो आंदोलन है, नई कहानी का जब दौर था, तो नई कहानी के दौर में आंदोलन के एक प्रमुख कहानीकार के रूप में वो सामने आए। कौन? amarkant जी। उन्होंने अपनी कहानियों में शहरी और ग्रामीण जीवन का यथार्थ चित्रण प्रस्तुत किया और उन्होंने अपनी कहानी में क्या दिखाया, कौन से विषय लेकर आए? शहरी और ग्रामीण जीवन दोनों को उन्होंने उसके सच के साथ सामने लाया। वे मुख्यतः मध्य वर्ग यानी मिडिल क्लास, सभी जानते हैं मिडिल क्लास फैमिलीज जो होती हैं कितना ज़्यादा जो है संघर्ष करते हैं। तो वे मुख्यतः मध्य वर्ग के जीवन की जो वास्तविकता है यानी जो उनकी रियलिटी है और विसंगति यानी कि बुराइयां हैं जो उसकी, उसको व्यक्त करने वाले कहानीकार हैं। तो amarkant जी जो हैं वो मध्यम वर्ग का जो एक खाका लेकर खींचते हैं अपनी कहानियों में या फिर अपनी रचनाओं में, तो वो वहाँ पर मिडिल क्लास फैमिलीज़ के जीवन में जो संघर्ष है, जो उसकी वास्तविकता है और जो उसकी विसंगतियाँ हैं, वो उन्होंने अपनी रचना में दिखाई हैं। वर्तमान समाज यानी कि प्रेजेंट में जो हमारी सोसाइटी है उसमें व्याप्त, उसमें व्याप्त यानी कि फैली अमानवीयता, यानी जो आप मानव जैसा व्यवहार जहाँ ना दिखा रहे हो, आप किसी की दुख परेशानी को ना समझ रहे हो, या उसके जीवन में अगर कोई समस्या है या आपसे कोई मदद मांग रहा है आप उसे सिरे से नकार रहे हैं, ये सब चीज़ें जो है अमानवीयता है। हृदयहीनता, जहाँ पे आप अपने हृदय का जो है थोड़ा भी कमज़ोर पड़ जाना किसी के दुख को देखकर, तो वो आपकी हृदय की कोमलता को दर्शाता है, लेकिन आप उसको देखकर नहीं पिघलते तो वो हृदयहीनता है। पाखंड यानी कि बनावटी चीज़ों को लेकर अपने आप को उसका पालन करते हुए और उस उस पर आप अपने आप को पंक्चुअल होते हुए दिखाते रहें, वो पाखंड है। आडंबर है, यही चीज़ आदि को उन्होंने अपनी कहानियों का विषय बनाया है। और इस तरीके से जो उनकी कहानियों का विषय है वो मिडिल क्लास फैमिली की जो वास्तविकता है और विसंगति है उसको दिखाया है। पाखंड, आडंबर, हृदयहीनता, हार्टलेस और अमानवीयता, ये सारी चीज़ें दिखाई हैं उन्होंने। आज के सामाजिक जीवन और उनके अनुभव जो हैं उसको amarkant ने यथार्थवादी ढंग से अभिव्यक्त किया है। आज के टाइम में जो समाज में, सोसाइटी में जो चल रहा है उसको अपना एक जो उन्होंने एक्सपीरियंस गेन किया है उसको उन्होंने अपनी रचनाओं में जगह देकर उसको यथार्थवादी ढंग से, यानी कि सच को उजागर करने के जो तरीके हैं उस, उस तरीके से उसको सामने लाया और उसको अभिव्यक्त किया है। उनकी शैली की सहजता, सहजता या मतलब आसानी से, और भाषा की सजीवता, यानी भाषा के माध्यम से आप किसी क्षेत्र विशेष की बोली भाषा का प्रयोग करके आप उस कहानी को सजीव कर देते हैं। आपको उसमें फेकनेस कुछ नहीं लगता है। आप कहानी पढ़ते हैं तो आपको लगता है आप उसी माहौल में हैं, तो वो भाषा की सजीवता हो जाती है, वो पाठकों को आकर्षित करती है। कहने का मतलब जहाँ भी जिससे भी समाज से या जगह से जुड़ी कहानी है वहाँ की भाषा का और शब्दों का इस्तेमाल करके आप उसको सजीवता दे सकते हैं, जिससे पाठक जो है वो आकर्षित होते हैं। आंचलिक मुहावरों, अब आंचलिक वही बात हो गई, किसी भी अंचल यानी जगह, क्षेत्र विशेष की जब आपसे जुड़ी आप कहानी लिख रहे हैं तो उस जगह की भाषा बोली का और शब्दों का प्रयोग कर रहे हैं और साथ ही आप मुहावरों का भी प्रयोग कर लें और शब्दों का प्रयोग से उनकी कहानियों में जीवंतता आ जाती है, यानी वो जीवित से दिखते हैं। amarkant की जो कहानियाँ हैं उसके शिल्प में, शिल्प यानी कि लिखने का जो तरीका है, शिल्प का मतलब होता है लिखने का तरीका। अब लिखने के तरीके में आप भाषा का इस्तेमाल किस तरीके से कर रहे हैं, मुहावरों का इस्तेमाल कैसे कर रहे हैं और किस तरीके से उसमें आप जो आपका भाषा पे एक पकड़ है और आपने उसमें आप जितने उच्च स्तर के उसमें वो रचनाकार हैं वो आपको दिखाता है। तो amarkant की जो कहानी है, उसके जो शिल्प है उसमें पाठकों को चमत्कृत यानी हैरान करने का प्रयास नहीं किया गया है। वे जीवन की कथा उसी ढंग से कहते हैं जिस ढंग से जीवन चलता है। बहुत लोग जो है अपनी भाषा पर पकड़ या अपनी मजबूती दिखाने के लिए बड़े-बड़े शब्दों को, बड़े-बड़े शब्दों के जाल वाक्यों का प्रयोग कर करके अपने पांडित्य को तो दिखाते हैं, लेकिन amarkant जी ऐसा नहीं करते। वो अपनी कहानियों में जीवन की कथा को उसी तरीके से पेश करते हैं जिस तरीके से जीवन चल रहा है। आम जीवन जैसा होता है उसमें आदमी जैसा बोलता बतलाता है एक दूसरे से और जिस क्षेत्र विशेष से है उसके शब्दों का इस्तेमाल करते हुए उसको उतनी ही सहजता से, आसानी से पेश करते हैं। amarkant की कुछ मुख्य रचनाएं हैं। मुख्य रचनाओं की बात की जा रही है सिर्फ, यानी कि यहाँ पे सिलेक्टेड जो उनके रचनाएं हैं उनको यहाँ पर बताया जा रहा है, बाकी बहुत सारी रचनाएं हैं। जिंदगी और जोंक, देश के लोग, मौत का नगर, मित्र मिलन, कुहासा, ये सब क्या है? ये सब है कहानी संग्रह। अब बच्चे कई बार कंफ्यूज होते हैं, कहानी संग्रह, संग्रह यानी कि जिसमें बहुत सारी और भी अन्य कहानियां हों, तो ये सब कहानियों, कहानी संग्रह के नाम है। जैसे आपके पास एक बुक है, अब बुक का नाम है अंतरा। अब अंतरा में बहुत सारी जो है कविताएं हैं, कहानियां हैं और इसमें आप देखेंगे कि आप दोहे पद भी पढ़ते हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं, व्याकरण भी आपको दे दिया जाता है और बहुत कुछ है। वैसे ही होती हैं ये कहानी संग्रह या कविता संग्रह, इसके अंदर और भी अन्य कविताएं कहानियां होती हैं। आप उस संग्रह का नाम पढ़ रहे हैं। ये सिर्फ सूखा पत्ता, ग्राम सेविका, काले उजले दिन, सुखजीवी, बीच की दीवार, इन्हीं हथियारों से, ये सब क्या है? उपन्यास हैं। इन्हीं हथियारों से उपन्यास पर उन्हें, इन्हीं हथियारों से जो उपन्यास है इनका, उन्हें इस पर 2007 में साहित्य अकादमी पुरस्कार पुरस्कार से सम्मानित भी किया गया है। यानी जो इनकी ये रचना है इस पर इनको ये साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला 2007 में। सन 2009 में भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार श्रीलाल शुक्ल के साथ संयुक्त रूप से दिया गया। और amarkant ने बाल साहित्य, बाल साहित्य जो बच्चों के लिए साहित्य लिखा जाए वो बाल साहित्य है, उन्होंने वो भी लिखा। इस पुस्तक के लिए उनकी कहानी dopahar ka bhojan ली गई है। तो इस पुस्तक के लिए जो है उनकी जो कहानी है वो dopahar ka bhojan यहाँ पर ली गई है। तो दोपहर के भोजन में जो कहानी है वो क्या है, वो यहाँ पर इस पैराग्राफ में एक संक्षिप्त जानकारी आपको दी जाएगी। अब यहाँ पर आपके पाठ्यक्रम से जो कहानी जुड़ी है वो dopahar ka bhojan है, ये बताया जा रहा है। दोपहर के भोजन नामक कहानी में आपको क्या विषय दिखाया गया है ये यहाँ पर जानकारी मिलेगी कि dopahar ka bhojan गरीबी से जूझ रहे एक निम्न मध्यवर्गीय परिवार की कहानी है। एक होता है मिडिल क्लास, एक होता है लोअर मिडिल क्लास, एक होता है अपर मिडिल क्लास। यहाँ पर लेखक लोअर मिडिल क्लास की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर एक निम्न मध्यवर्गीय परिवार की कहानी है जो दोपहर का भोजन नाम से है और वो गरीबी से जूझ रहे हैं, दो चार हो रहे हैं। इस कहानी में समाज में व्याप्त गरीबी को चिन्हित किया गया है। समाज में जो गरीबी है और किस तरीके से लोग पीड़ित है, परेशान है, जूझ रहे हैं, उसकी चर्चा यहाँ पे की गई है। उसको लेखक ने जो है बड़ी ही शालीनता से, सहजता से चित्रित किया है। मुंशी जी का जो पूरा परिवार है वो संघर्ष भावी उम्मीदों पर उनका टिका हुआ है। भावी यानी भविष्य की उम्मीदों पर टिका हुआ है। उनका संघर्ष इस तरीके से चल रहा है कि आज नहीं कल जीवन जो है बेहतर हो ही जाएगा, तो ये भावी उम्मीद होंगी। तो भावी उम्मीद का मतलब क्या होता है कि जब हम हम सभी के घरों में ऐसी बातें होती है किसी भी सिचुएशन को लेकर कि आज नहीं कल तो चीज़ें ठीक हो जाएंगी, थोड़ा धैर्य रखो, धीरज रखो, पेशेंस रखो। तो इसी बे इसी बेस इसी बेस पर वो आधारित जो है अपनी भावी उम्मीदों के साथ उस संघर्ष को करते हुए नजर आ रहे हैं, गरीबी से सामना कर रहे हैं और ये उम्मीद लगा रखी है कि उनके बेटों की और मुंशी जी की जो है कहीं भी नौकरी लगेगी, घर में पैसा आएगा तो दो वक्त का खाना भी ढंग से हो जाएगा और जीवन जो है उसमें सुधार हो जाएगा। सिद्धेश्वरी जो कि मुंशी जी की पत्नी है वो गरीबी के एहसास को मुखर यानी कि सामने नहीं आने देती है।
सामने नहीं आने दे रही, मुख मुखर नहीं होने दे रही, बोल नहीं रही, बता नहीं रही है। घर में गरीबी है, घर में दो वक्त का खाना जो है वो ढंग से दिया जा सके उस लायक सामान भी नहीं है, तो ये चीज़ें पेश ही नहीं होने दे रही है। वो जो भी है जितना है परिवार को उसमें खुश रखने की कोशिश कर रही है, चाहे उसका उसका अपना पेट भर रहा हो या ना, चाहे वो भूख से तड़प रही हो या फिर कमज़ोर हो रही हो या फिर उसे और भी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा हो। तो सिद्धेश्वरी जो है वो गरीबी के एहसास को मुखर नहीं होने दे रही और उसकी आँच से, किसकी आँच से? गरीबी की आँच से। आँच क्या होती है? किसी भी गर्म चीज़ की लपट, उसकी आँच, उसका जो अफेक्ट है वो आउटर अफेक्ट जो है वो आँच है। तो गरीबी से होने वाले जो नुकसान है या से उससे होने वाले जो भी अफेक्ट हैं, प्रभाव हैं, वो उसको घर वालों पर नहीं पड़ने दे रही है और उससे अपने परिवार को बचाए रखती है। शिल्प की सादगी, यानी जो कहानी है उसको लिखने का जो तरीका है, उसको जिस तरीके से लिखा गया है, लिखने का तरीका जो है वो उसकी सादगी को पेश कर रहा है और सहज ही संकेतों के माध्यम से, यानी किस तरीके से संकेतों का प्रयोग बड़ी ही सरलता से किया गया है, उससे कथा को प्रस्तुत करने की जो कला है उत्कृष्ट रूप इस कहानी में देखने को मिलता है। यानी आप किसी भी बात को और इमोशन को बड़ी आसानी से, बड़े आसान शब्दों में लिखकर पेश कर दे रहे हैं और पाठक तक वो इमोशन पास हो जा रहा है। एक अच्छा टैलेंट है, बड़ा टैलेंट टैलेंट होता है। तो आप ऐसे ही कुछ भी लिख दें तो ज़रूरी नहीं है कि आप जो मैसेज देना चाह रहे हैं वो आपको मिल ही जाए। तो ये लिखने का तरीका ही होता है और ये आपका कौशल ही होता है जिस पर आप सहजता का ध्यान रखते हुए सहजता को मेंटेन रखते हैं और उसके बाद भी जो है आप जो मैसेज पहुंचाना चाहते हैं वो पहुंच जाता है। तो यहाँ पर dopahar ka bhojan जो है इसके माध्यम से एक गरीबी से जूझ रहे परिवार की जानकारी और उनका जो संघर्ष है वो दिखाया दिखाया है amarkant जी ने, और जिसके माध्यम से एक निम्न मध्यवर्गीय परिवार का जो जिस तरीके से जीवन है वो भी दिखाया है। और लेखक ने अपनी जो भाषा पर पकड़ है उससे सहजता और कितनी सरलता से अपने शिल्प का प्रयोग करते हुए मैसेज पास कर दिया है, ये एक बड़ा टैलेंट दिख रहा है यहाँ पर। कहानी भी उतनी ही मज़ेदार है, पढ़ने में बहुत कहानी जो है आपको रोचक लगेगी, बहुत अच्छा लगेगा पढ़कर और चीज़ें भी आसानी से समझ में आएंगी। अगले भाग में हम कहानी को लाइन टू लाइन एक्सप्लेनेशन के साथ पढ़ के समझेंगे भी, जिससे कि आपको कहानी बहुत ही सरलता से समझ में आने वाली है। चैनल के साथ यूं ही बने रहें जिससे कि आपको टाइमली अपडेट्स मिल सकें। और वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है, समझ में आ रहा है और हेल्पफुल लग रही है, यूज़फुल लग रही है, तो लाइक करना ना भूलें।